Class ten math chapter number one real numbers. तो सबसे पहले हम इसके अंदर <clears throat> syllabus के बारे में जानते हैं कि अपडेटेड सिलेबस क्या है। देखो ये जो ये जो सेशन होएगा वो दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस के सेशन के लिए ये लेक्चर अवेलेबल है। अब और बात बता देता हूँ मैं कि ये जितने भी लेक्चर अवेलेबल होंगे वो अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे। जैसे कि अभी सी बी एस ई ने जून दो हज़ार बाईस में सिलेबस को अपडेट किया है, मतलब दोबारा किया है, इससे पहले भी किया था, अब फिर से अपडेट किया है उसने, फिर से सी बी एस ई ने सिलेबस को कम कर दिया है। तो मैंने जो अभी लेटेस्ट सिलेबस आया है जून दो हज़ार बाईस में, उसके अकॉर्डिंग सारे लेक्चर रिकॉर्ड किए हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे चैप्टर नंबर वन है तो उसके अंदर जो चैप्टर का नाम है रियल रियल numbers है। इसके अंदर क्या क्या ड्रॉप किया गया है। इसके अंदर एक तो ये जो यूक्लिड डिवीजन लेमा था, इस थ्योरम को ख़त्म कर दिया है, ठीक है। फिर उसके बाद में revisiting rational numbers and their decimal expression expansions, इसको ख़त्म कर दिया है। मतलब ये लास्ट वाला पोर्शन था और ये स्टार्टिंग वाला पोर्शन था एन सी ई आर टी का, तो इसको ख़त्म कर दिया है। तो हम जो चीज़ छोड़ दी गई है उस पर क्वेश्चन नहीं करेंगे, जो चीज़ हमारे सिलेबस में है उसी के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन करेंगे, पहली बात। दूसरी बात कि मैंने पिछले साल के जो बोर्ड के क्वेश्चन है उनको सबको कवर किया है, वो सब सॉल्व किए दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक। इवन बीस में तो हुआ नहीं था, इक्कीस के जो भी एम सी क्यू क्वेश्चन हुए थे वो सब कवर करे हैं। अब उसके अंदर भी जो सिलेबस में नहीं आ रहे हैं उनको छोड़ दिया है, जो सिलेबस में आ रहे हैं केवल उन्हीं को कवर किया है। तो चलो अब इस अब और एक और बात की मैं जैसे चैप्टर नंबर टू पढ़ाऊंगा तो उसके अंदर भी पहले सिलेबस बता दूंगा क्या ड्रॉप कर दिया गया, फिर उसके बाद में फर्दर हम प्रोसीडिंग करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि चैप्टर का नाम क्या है और फिर हम आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे चैप्टर का नाम है real numbers. तो अब real numbers के बारे में हमको पता होना चाहिए, क्योंकि जो बोर्ड के अंदर क्वेश्चन आए वो real numbers में ही रियल रियल नंबर से ही आए हुए हैं और बड़े बेसिक से क्वेश्चन थे। अगर आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं है तो फिर ऐसा लगता है कि बहुत डिफिकल्ट है। तो मैं आपको बता देता हूँ जो real numbers होते हैं वो real numbers दो टाइप के होते हैं, एक तो होते हैं रैशनल नंबर और एक होते हैं इरेशनल नंबर। ये जो रैशनल नंबर होते हैं उनको आप P upon Q की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो। और ये जो P और Q क्या होंगे, P और Q हमारे पास इंटीजर्स होंगे। इंटीजर्स का मतलब जैसे one two three four five minus one two three four five zero, लेकिन Q की वैल्यू जीरो नहीं होगी।
P zero हो सकता है लेकिन Q zero नहीं हो सकता है। अगर Q zero हो गया तो फिर हम उस फ्रैक्शन की वैल्यू निकाल ही नहीं सकती, वो इन्फिनिटी दे देगा, can not be determine. तो मतलब ये जो रैशनल नंबर होते हैं वो कैसे होंगे, जैसे one two three, two upon three, three upon four, इस टाइप के होंगे। तो फिर इरेशनल नंबर कौन से होंगे? देखो इरेशनल नंबर जो होते हैं हमारे, जो रैशनल नंबर नहीं होंगे वो इरेशनल हो जाएंगे। जैसे कि हमारे पास लिखा हुआ है कि ये जो नंबर होते हैं उनको p upon Q की फॉर्म में आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो मतलब ये फ्रैक्शन की फॉर्म में उनको नहीं लिखा जा सकता है। अच्छा, एक नंबर मैं लिखता हूँ कि जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है एक रूट टू अपॉन थ्री, तो क्या एक ये मतलब क्या ये एक इरेशनल नंबर होगा? देखो ये एक इरेशनल नंबर ही है। आपको लग रहा होगा कि ये फ्रैक्शन की फॉर्म में है, चलो फ्रैक्शन की फॉर्म में तो है, p upon Q की फॉर्म में है, तो लेकिन क्या ये p और q की कंडीशन को पास कर रहा है कि p और q हमारे पास इंटीजर्स होने चाहिए? हाँ, थ्री तो इंटीजर्स है, लेकिन ये जो रूट टू है ये एक इंटीजर्स नहीं है, इसलिए ये एक हमारे पास इरेशनल नंबर्स है। तो आप ऐसा नहीं बोलोगे कि ये फ्रैक्शन की फॉर्म में दिख रहा है तो मतलब ये एक हमारे पास रैशनल नंबर होगा, ये एक हमारे पास इरेशनल नंबर है। अब मैं आपको बता देता हूँ जो रैशनल नंबर होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो इंटीजर्स और एक फ्रैक्शन। आप देख रहे होंगे वन टू थ्री, तो ये क्या है, एक इंटीजर्स है, और ये two upon three, three upon four, ये क्या है, एक हमारे पास फ्रैक्शन है। तो जो रैशनल नंबर होते हैं उनको फिर से आप फर्दर डिवाइड कर सकते हो इंटीजर्स एंड फ्रैक्शन में। अब ये इंटीजर्स क्या होते हैं, आप इंटीजर्स जानते हो कि जितने भी हमारे पास जीरो के <clears throat> right में हो जाएंगे one two three four five, और इसके लेफ्ट में कितने कौन से नंबर आएंगे, minus one, minus two, minus three, ये सारे हमारे पास इंटीजर्स होते हैं। अभी इसी इंटीजर में से हम होल नंबर निकालते हैं। होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, जीरो वन टू थ्री, ये आगे तक चले गए इन्फानाइट तक, प्लस इन्फानाइट तक। नेचुरल नंबर जो होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री फोर, तो ये भी इन्फानाइट तक चले गए। दोनों में डिफरेंस आप देख सकते हो। अगर आप होल नंबर से जीरो हटा दो तो वो नेचुरल नंबर में कन्वर्ट हो जाते हैं बाकी नंबर। चलो ठीक है, नेक्स्ट। अब देखो हमारे पास प्राइम नंबर के बारे में, क्योंकि ये जो rational, irrational number, prime number, इनके बारे में काफ़ी यूज किया गया है, मतलब जो एक्सरसाइज आएंगी उसके अंदर काफ़ी यूज है, तो हमको पता होना चाहिए कि ये होते क्या हैं प्राइम नंबर्स। देखो प्राइम नंबर एक ऐसा नंबर होता है, a number other than one, मतलब वन नहीं होना चाहिए, which does not have any factor apart from one and itself. इसका मतलब सिंपल सा ये है कि आप जैसे कि आपने फाइव लिया, तो आप एक तो फाइव को कौन डिवाइड कर सकता है, वन डिवाइड कर सकता है, ठीक है, कर दिया फाइव जा। एक कौन डिवाइड कर सकता है, एक फाइव ही कर सकता है, वन जा कर दिया। लेकिन क्या कोई और दूसरा नंबर है जो फाइव को डिवाइड कर सकता है? और कोई दूसरा नंबर है ही नहीं है। इसका मतलब प्राइम नंबर ऐसे नंबर होते हैं, a number which is divided by one and number itself, मतलब एक नंबर जो अपने आप से डिवाइड हो और वन से डिवाइड हो, ऐसे ही नंबर हमारे प्राइम नंबर्स होते हैं। आप टू को ले लो, जैसे आपने मान लो टू ले लिया तो टू केवल वन से डिवाइड हो जाएगा और टू अपने आप से भी डिवाइड हो जाएगा। तो ये हमारे पास ऐसे प्राइम नंबर होते हैं। टू ही एक ऐसा ओनली इवन प्राइम नंबर है, ये ओनली इवन प्राइम नंबर। बाकी ऐसा कोई नंबर ही नहीं मिलेगा आपको जो इवन हो, बाकी सब ऑड मिलेंगे। चलो, तो ये प्राइम नंबर की बात होगी। अब देखो प्राइम नंबर आगे बोर्ड के अंदर उसने क्वेश्चन पूछा हुआ है प्राइम नंबर के बाद में, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर टू होता है। अब कंपोजिट नंबर्स के बारे में बात कर लेते हैं। कंपोजिट्स नंबर कौन से नंबर होते हैं? ऐसे नंबर जो प्राइम ना हो वो कंपोजिट नंबर हो गए। अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ, ये जो वन था, वन नहीं आया यहाँ पर, तो one is not a prime number, one कोई प्राइम नंबर नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, वन कोई कंपोजिट नंबर भी नहीं है, तो वन ना तो कंपोजिट नंबर है और ना ही प्राइम नंबर है, ठीक है। तो कंपोजिट नंबर कौन से होंगे? ऐसे नंबर जो वन ना हो, मतलब एक any number other than one, कोई भी नंबर जो वन ना हो और which is not a prime number, और प्राइम नंबर ना हो। तो प्राइम नंबर कौन से होते हैं हमारे पास? प्राइम नंबर होते हैं टू, थ्री, फाइव, इनको छोड़ दो, ठीक है, इनको छोड़ दिया, टू को छोड़ो, थ्री को छोड़ो, फिर क्या आ जाएगा फोर, तो मतलब फोर की जा composite number eight, six, nine, ten. इसका मतलब ये हुआ कि कंपोजिट नंबर ऐसे नंबरों को बोला जाता है। जैसे आप इसके फैक्टर करो तो ये वन से भी डिवाइड होगा, अपने आप से भी डिवाइड हो जाएगा और किसी दूसरे नंबर से भी डिवाइड हो जाएगा। दूसरे नंबर का मतलब ये टू से भी डिवाइड हो जाएगा। तो ऐसे ही नंबर हमारे पास कंपोजिट नंबर कहलाते हैं। जैसा आप सिक्स ले लो तो सिक्स को कौन डिवाइड कर सकता है? वन कर सकता है। सिक्स को और कौन कर सकता है? सिक्स को एक ये खुद ही सिक्स कर सकता है, और सिक्स को कौन कर सकता है? टू भी कर सकता है, थ्री जा। और सिक्स को और कौन कर सकता है? ये थ्री कर सकता है, टू जा। तो मतलब कंपोजिट नंबर ऐसे नंबर होते हैं जो अपने आप से डिवाइड हो जाएं, किसी दूसरे नंबर से भी डिवाइड हो जाए। जैसा कि यहाँ पर सिक्स था तो ये अब वन से भी डिवाइड हो गया, सिक्स से तो डिवाइड हो ही। ये दो कंडीशन तो प्राइम नंबर भी फुलफिल कर देते हैं कि भैया वो वन से डिवाइड हो जाते हैं और सिक्स से डिवाइड हो जाते हैं। लेकिन प्राइम नंबर कभी किसी दूसरे नंबर से डिवाइड नहीं होते। जैसे ये सिक्स टू से भी हो रहा है, सिक्स थ्री से भी हो रहा है, तो यही हमारे पास कंपोजिट नंबर है। नेक्स्ट चलते हैं। अब को प्राइम नंबर कौन से होते हैं? देखो को प्राइम नंबर ऐसे, इनको को प्राइम्स बोलो या रिलेटिव प्राइम्स बोलो, ये ऐसे दो नंबर होते हैं जिनका आप अगर एच सी एफ निकालो, मतलब एक कॉमन फैक्टर उनका वन ही होता है। जैसे आपने फिफ्टीन ले लिया तो फिफ्टीन के अगर आप फैक्टर करो तो थ्री इंटू फाइव आ जाएगा, और सिक्सटीन के प्राइम फैक्टर करो तो ये आ जाएगा। अब देखो क्या इसके अंदर कोई कुछ है कॉमन? कुछ भी नहीं है एक्सेप्ट वन। वन तो हमेशा कॉमन होता है। तो को प्राइम नंबर ऐसे नंबर होते हैं जो जिनका एच सी एफ वन हो, यानी जिनका कॉमन फैक्टर केवल वन ही हो, मतलब वो दो नंबर, जैसा ये कोई ऐसी टेबल है ही नहीं एक्सेप्ट वन जो इन दोनों को डिवाइड कर रही हो, तो इसलिए ऐसे दो नंबर हमारे पास को प्राइम या रिलेटिव प्राइम्स कहलाते हैं। चलो आगे यूज है इसका, जब प्रूव करेंगे तो वहां पर, इसलिए मैं बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें, और ये बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि सी बी एस ई के C B S E N C E R T ये चाहती है कि आप जो उसको अच्छे से पढ़ो, मतलब ऐसा नहीं कि मतलब जो एक्सरसाइज में दे रखा बस हो गया। अब मल्टीपल्स पढ़ते हैं कि भाई मल्टीपल्स क्या होते हैं। देखो जैसा आपने टू की काउंटिंग पढ़ी हुई है, टू टू वन जा, टू टू जा, टू थ्री जा, डॉट डॉट डॉट, मतलब आप उसको कहाँ तक ले जा सकते हो उसको आप, जैसे टू टेन जा ट्वेंटी होता है, फिर आप इलेवन से करो ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, आप बहुत दूर तक कर सकते हो, मतलब आप ये कभी ख़त्म ही नहीं होगा। एक बात याद रखने की जरूरत है कि जो मल्टीपल्स होते हैं वो कभी ख़त्म नहीं होते, किसी भी नंबर के मल्टीपल्स। तो इसका मतलब ये होता है जो मल्टीपल्स होते हैं वो अनलिमिटेड होती है, ठीक है, मतलब वो कभी ख़त्म नहीं होते, आप करते जाओ। तीन के केवल हम तो टेन तक ही करते हैं, लेकिन टेबल जो होती है टेन तक ही होती है, लेकिन आगत भी उसको बढ़ा सकते हो आप जितना भी चाहो, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन, चार, पाँच, जितने सभी आप मल्टीप्लाई करना चाहो सब कर सकते हो, वो सब मल्टीपल्स आ जाएंगे थ्री के। अब फैक्टर्स क्या होते हैं? देखो फैक्टर्स होते हैं, एक ऐसा नंबर लो आप ना, जैसे मैं एग्जांपल ले लेता हूँ फिफ्टीन, तो फिफ्टीन को कौन डिवाइड कर सकता है? फिफ्टीन को वन डिवाइड कर सकता है। फिफ्टीन को और कौन डिवाइड कर सकता है? नंबर इटसेल्फ, यानी फिफ्टीन कर सकता है। फिफ्टीन को और कौन डिवाइड कर सकता है? फिफ्टीन को थ्री कर सकता है। फिफ्टीन को और कौन डिवाइड कर सकता है? फिफ्टीन को फाइव कर सकता है। तो यही है फैक्टर्स। मतलब फैक्टर्स वे होते हैं कि जो, जैसे मान लीजिए मैंने फिफ्टीन लिया तो फिफ्टीन को कौन डिवाइड कर सकता है? वन कर सकता है, थ्री कर सकता है, फाइव कर सकता है और फिफ्टीन कर सकता है। एटीन को कौन कर सकता है? वन कर सकता है, एटीन कर सकता है, टू कर सकता है, थ्री कर सकता है, सिक्स कर सकता है, नाइन कर सकता है। अभी मैं बताऊंगा कि प्राइम फैक्टर्स क्या होती हैं। ये तो फैक्टर्स हो गए, फैक्टर वाली बात होगी। अब प्राइम फैक्टर्स बारे में के बारे में पढ़ेंगे। देखो एक और बात, जो फैक्टर्स होते हैं वो लिमिटेड होते हैं। आप देख रहे हो इससे आगे हो ही नहीं सकते इसके factors, this is the limit, इसकी लिमिट है ये, बस इससे आगे आप बढ़ ही नहीं सकते हो। इसका मतलब ये हुआ जो मल्टीपल्स होते हैं वो अनलिमिटेड होते हैं, वो कभी नहीं खत्म हो सकते। जो फैक्टर्स होते हैं वो लिमिटेड होते हैं। हाँ, नेक्स्ट मूव करते हैं। अब प्राइम फैक्टर क्या होते हैं? देखो प्राइम फैक्टर्स क्या होते हैं। आपने देखा कि कोई भी नंबर हो, कोई किसी भी नंबर को ले लो, उसको हमेशा, जैसा आपने फाइव ले लिया, फिफ्टीन ले लिया, थर्टीन ले लिया, अगर फाइव केवल एक तो अपने आप से डिवाइड होगा और एक नंबर इटसेल्फ यानी अपने आप से डिवाइड होगा और वन से डिवाइड होगा। फिफ्टीन भी अपने आप से डिवाइड होगा और और दूसरे नंबरों से भी डिवाइड हो सकता है। थर्टीन अपने आप से डिवाइड होगा, ठीक है, और वन से भी डिवाइड हो सकता है। प्राइम फैक्टर ऐसे फैक्टर होते हैं कि आप क्या काम करो, इसके अंदर ये खत्म करो, एक तो वन को खत्म करो और जो नंबर इटसेल्फ है उसको खत्म करो, और जो दूसरे प्राइम नंबर बचे, प्राइम नंबर का मतलब जैसे टू थ्री फाइव, इनसे डिवाइड करो, सेवन, ठीक है, इनसे डिवाइड होना चाहिए। जैसे फिफ्टीन है तो फिफ्टीन तो वन से भी डिवाइड होता है और फिफ्टीन से भी डिवाइड होता है। लेकिन हमको प्राइम फैक्टर के बारे में बात कर रहे हैं तो हमको केवल ऐसे प्राइम नंबर चाहिए जो इसको डिवाइड करें। जैसे टू तो करेगा नहीं, थ्री, थ्री के बाद क्या करेगा, फाइव, फाइव करेगा। एटीन को कौन करेगा, टू करेगा और थ्री करेगा। तो मतलब यही है हमारे पास प्राइम फैक्टर्स। तो फैक्टर्स अलग होते हैं, मतलब प्राइम फैक्टर्स में केवल हम प्राइम नंबर ही लेते हैं। चलो अब एल सी एम के बारे में बात करते हैं कि एल सी एम क्या होता है। देखो जो एल सी एम होता है उसकी फुल फॉर्म होती है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अब एक और बात, शब्द आया यहाँ पर मल्टीपल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ये जो एल सी एम है ये मल्टीपल्स पर डिपेंड है, और कोई भी कंपटीशन होता है अगर एल सी एम पर क्वेश्चन आता है तो उसकी एप्लीकेशन आती है, और एप्लीकेशन जो समझ जाता है मतलब वो रियलिटी में समझ गया है कि एक्चुअली एल सी एम है क्या। अदरवाइज तो वो आप ऊपर नीचे फैक्टराइजेशन ट्री बना के ये करके वो करके सब निकाल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। एन सी ई आर टी में कुछ भी नहीं है। एक एप्लीकेशन भी अगर बाहर से आ जाती है एन सी ई आर टी के अंदर तो आप पता ही नहीं कर पाओगे कि ये एल सी एम की है एच सी एफ की है, क्योंकि ये अपने आप में काफ़ी डिफिकल्ट टास्क है। तो अगर जिसको मल्टीपल समझ में आ गए एक्चुअल में उसी को आता है एल सी एम लेना। एच सी एफ जिसको समझ में आ गया तो मतलब उसको फैक्टर्स, अगर जिसको अच्छे से फैक्टर समझ में आ गया तो उसको एच सी एफ भी समझ में आ जाता है।
हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो एल सी एम के बारे में बात करते हैं। तो एल सी एम कैसे निकाला जाता है? जैसे कि एल सी एम के नाम में लास्ट में एम जो है उसका मतलब मल्टीपल होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। मतलब इसका मतलब ये हुआ, अगर एग्जांपल मैं यहाँ पर लूँ कि मुझको एल सी एम निकालना है फिफ्टीन का और ट्वेंटी का, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप फिफ्टीन की टेबल पढ़ते जाओ, fifteen, thirty, forty five, sixty, seventy five, ninety, one zero five, dot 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 dot, ये तो इन्फानाइट चला जाएगा आगे, क्योंकि मल्टीपल कभी ख़त्म नहीं होते। अब सेम है आप ट्वेंटी के साथ करो, ट्वेंटी के जो मल्टीपल्स हैं उनको निकालो, जैसे twenty, forty, eighty, sixty, eighty, hundred, one twenty, dot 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 आगे तक निकालो। अब इसके अंदर जब आप फिफ्टीन के अंदर चलते जाओ चलते जाओ, साठ आ गया, ट्वेंटी के अंदर चलो कितना आ गया साठ। तो आप देख रहे हो लीस्ट कॉमन, मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल यही है, मतलब ये एक मल्टीपल है फिफ्टीन का, ट्वेंटी का मल्टीपल ये लिखे हुए नीचे। इनमें सबसे छोटा नंबर कौन सा मिल रहा है? छोटा नंबर यही है, छोटा मल्टीपल यही है सिक्सटी। आप आगे चले जाओगे तो आगे भी कोई मल्टीपल मिलेगा, आगे भी कोई मल्टीपल मिलेगा, उससे जाओगे उससे भी आगे कोई मल्टीपल मिलेगा, लेकिन हमको लीस्ट मल्टीपल चाहिए। इसी लीस्ट मल्टीपल को बोला जाता है कि this is the L C M, least common multiple. इसका नाम है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अब हमारे जो जो आ, <clears throat> ये है N C E R T, N C E R T के प्राइम फैक्टर से बोला गया कि भाई प्राइम फैक्टर से आप इसका एल सी एम निकालें और एच सी एफ निकालें। तो हम सीखते हैं कि एल सी एम क्या होता है और एच सी एफ क्या होता है, प्राइम फैक्टर से कैसे निकाला जाता है। मैं यही एग्जाम्पल ले लेता हूँ। तो आप क्या काम करो, जैसा बोला मैंने प्राइम फैक्टर बताया पीछे, जैसे फिफ्टीन लिया तो फिफ्टीन को डिवाइड करो प्राइम नंबर से, तो टू से तो जाएगा नहीं, थ्री से करो, थ्री से करोगे तो फाइव जा जाएगा, फिर उसके बाद फाइव से करो तो वन जा जाएगा। तो यहाँ पर फाइव के प्राइम फैक्टर कितने आ गए, three into five. Same है ट्वेंटी के आप फैक्टर करो तो ट्वेंटी के आप इस टाइप से फैक्टर करोगे, पहले टू से करो क्योंकि two is a prime number, two से करोगे तो टेन जा जाएगा, फिर टू से करो, टू से किया टेन को तो फिर फाइव जा जाएगा। अब ये जो फाइव बचा इसको आप फाइव से कर लो, तो कब तक करते जाना जब तक यहाँ पर वन ना आ जाए। तो कितना आ गया यहाँ पर two into two into five, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो two raise to power two into five. अब इसके अंदर आप एक चीज देखो, एल सी एम कैसे निकाला जाता है, एच सी एफ भी ऐसे ही निकाला निकाला जाता है, अभी बताऊंगा मैं। अगर आप ये कॉमन देख रहे हो इसके अंदर फिफ्टीन और ट्वेंटी, मैं यहाँ पर ये भी बता देता हूँ कि कैसे एच सी एफ निकाला जाता है। हालांकि मैंने आगे भी बताया हुआ है, लेकिन मैं यहाँ बता देता हूँ एच सी एफ कैसे निकाला जाता है। ये जो ट्वेंटी का फैक्टर है और फिफ्टीन का जो फैक्टर है, आप जरा कॉमन देखो इनमें क्या है, कौन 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 सा फैक्टर। एक तो पाँच, ये फाइव आ रहा है, फाइव को देख रहा हूँ, फाइव ही कॉमन है, तो जो फैक्टर हो, जो एच सी एफ होता है, एच सी एफ में क्या होता है कि आप फैक्टर करो दो नंबरों के, दो या तीन, और उनमें जो कॉमन होगा, कॉमन जो फैक्टर होंगे वही बन जाता है हमारे पास एच सी एफ। तो यहाँ पर एच सी एफ कितना हो जाएगा, फाइव। ठीक है, अब एल सी एम क्या होता है, देखो एल सी एम जो होता है, एक तो जो कॉमन आ रहा है वो उसकी मल्टीप्लाई, ठीक है, जैसे यहाँ पर फिफ्टीन का थ्री इंटू फाइव हो गया और ये हो गया two raise to power two into five, twenty का। अब कॉमन क्या आ रहा है यहाँ पर फाइव, तो आप फाइव को ऐसे लिखो, मल्टीप्लाई का साइन लगाओ, अनकॉमन चीजों को लिखो, जैसे फिफ्टीन की फिफ्टीन के पास क्या बचा, थ्री बचा, थ्री लिखो, मल्टीप्लाई का साइन लगाओ, और ये जो फाइव है इसके साथ और क्या बचा, ये बचा, ये two raise to power two, इसको ऐसे लिखो। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास एल सी एम होता है, जानते हो उसके अंदर क्या आ रहा है, आप ये देख रहे हो, ये ये क्या है, ये हमारे पास एल सी एम है, फाइव एल सी एम है, सॉरी एच सी एफ है। ये एल सी एम के अंदर एच सी एफ ही इंक्लूड होता है। ये बहुत ही काम की बात है, ये मुझको नहीं पता कि शायद कितने लोगों को समझ में आएगी, लेकिन हाँ जो ये समझ जाता है वो काफ़ी हद तक ये एप्लीकेशन को सॉल्व करने में एबल हो जाता है कि हाँ किस टाइप से एप्लीकेशन को पकड़ बनानी, क्योंकि आपके यहाँ पर कोई एप्लीकेशन है नहीं, एक ही एप्लीकेशन है जो एक्सरसाइज वन पॉइंट टू के अंदर गिवन है, अदरवाइज आपके यहाँ पर एप्लीकेशन नहीं है। और सच बताऊं तो मेन एप्लीकेशन ही है। अगर आप टेंथ क्लास पास कर लोगे हो जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं, आप आ भी जाएगा, आप इस टाइप से फैक्टर कर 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 लोगे। लेकिन जैसे ही आप कंपटीशन में बैठते हो तब आपके पास रियलिटी में चेक किया जाता है कि आपको क्या नॉलेज है। आप एस एस सी के एग्जाम में, बैंक के एग्जाम एग्जाम में बैठते हो, इवन यू पी एस सी के एग्जाम में अगर आप बैठते हो, पी सी एस के एग्जाम में आप बैठते हो, वो सब फंडामेंटल पूछा जाता है। वो बोलते हैं कि टेंथ क्लास के लेवल का, तो टेंथ क्लास के लेवल का उसमें लिखा हुआ है रियल, मतलब ये सब कुछ लिखा हुआ है एस सी एफ बस हमने थोड़ा सा ही पढ़ाया है, एक्चुअल में नहीं पढ़ाया आपने, बस रटने वाली चीजें पढ़ ली है। चलो ठीक है, तो यहाँ पर एल सी एम कितना आ जाएगा, तो एल सी एम तो एक तो जो कॉमन पार्ट होता है, जैसे कॉमन पार्ट यहाँ पर फाइव था और रिमेनिंग पार्ट भी लिख देते हैं, जैसे कॉमन पार्ट पहले लिख दो, लिख दिया, फिर उसके बाद में रिमेनिंग पार्ट फिफ्टीन का क्या बचा फैक्टर में थ्री, और यहाँ पर ट्वेंटी का फैक्टर रिमेनिंग क्या बचा two raise to power two, बस इनकी मल्टीप्लाई करके आप यहाँ लिख दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जैसे मैंने आपको बताया कि पीछे मैं बता रहा था ये, इसका अब एच सी एफ निकालना हो तो एच सी एफ कैसे निकालते हैं आप, फिफ्टीन के फैक्टर करो थ्री इंटू फाइव, ट्वेंटी के फैक्टर करो two into two into five. अब जो भी कॉमन फैक्टर होगा, जो भी कॉमन फैक्टर हुआ that is the H C F, highest common factor. Full form देखो, H C F highest common factor, यही है इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब एक्सरसाइज के हम कुछ क्वेश्चन करते हैं और सीधा क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया कि एक्सरसाइज है हमारे पास वन पॉइंट टू, ये हमारे एग्जाम के अंदर आ रही है, ठीक है।
तो एक्सप्रेस जो मैं क्वेश्चन है उसको हम पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। एक्सप्रेस ईच नंबर। एक और बात कि मैं थोड़े से प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन डालूंगा, तो जो भी स्टूडेंट्स होंगे, मतलब जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मतलब जो एनसीईआरटी से अलग प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मैं उसके क्वेश्चन कवर करूंगा। दूसरे मतलब लेक्चर उसके लिए अलग से वीडियो मैं तैयार करूंगा। ये इसके अंदर है ना, एक तो सारे कॉन्सेप्ट इस लेक्चर जो एनसीईआरटी के लेक्चर होंगे उसके अंदर मैंने एनसीईआरटी के सारे लेक्चर का एनसीईआरटी के सारे मतलब कॉन्सेप्ट सभी कवर करे हैं, और जो एनसीईआरटी के क्वेश्चन जो हमारे सिलेबस में हैं अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग वो सारे कवर करे हैं, प्लस पिछले जो एनसीआर मतलब जो बोर्ड के क्वेश्चन पेपर हैं वो सब दिल्ली हो या दिल्ली से बाहर के, वो सब उसके सारे क्वेश्चन मैंने कवर करे हैं। और जो मैं दूसरे लेक्चर लूँगा प्राइवेट वाले, उसके अंदर जो क्वेश्चन होंगे जो एकदम जैसे एप्लीकेशन हो गई, मैं अभी बता रहा था एल सी एम एच सी एफ की एप्लीकेशन, इस टाइप के क्वेश्चन जो थोड़ा एडवांस लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए, मतलब वो चाहते हैं कि अगर एक दो भी क्वेश्चन इधर उधर से, एक्चुअली आप देखना बोर्ड का पेपर वो बाकी में ऐसा नहीं होता कि पूरा एनसीईआरटी से ही बनता है, वो काफ़ी क्वेश्चन आउटसाइड से मतलब आउटसाइडर होते हैं, तो थीम वही होती है। तो मैं मतलब प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे क्वेश्चन लाने वाला हूँ, मतलब वो काफ़ी डिटेल में लेक्चर होगा, उसमें काफ़ी लेवल डिफिकल्ट होगा उसका। चलो क्वेश्चन करते हैं हम जब। तो express each number as a product of its prime factors, मतलब हमको मेरा मतलब पहला पार्ट है, तो पहले पार्ट के अंदर उसने बोला है कि वन फोर्टी के आप इसके जैसे लिखा है ना number as a product of its prime factor, मतलब इसके प्राइम फैक्टर करके लिखने हैं। तो पहला आप टू से कर लो इसको, तो ये जाएगा सेवेंटी, और फिर टू से करो तो ये जाएगा थर्टी फाइव। फिर आप इसको टू से तो जाएगा नहीं ये, क्योंकि हमको प्राइम फैक्टर करके दिखाने, उसने बोला है प्राइम फैक्टर करने। फिर थ्री से करो, देखते हैं थ्री से जाएगा, थ्री से भी नहीं जाएगा। और फिर फाइव से करो तो फाइव से कितना जाएगा, सेवन जा जाएगा। फिर ये सेवन से करो तो इसके जो वन फोर्टी के जो फैक्टर आएंगे वो कितने आ जाएंगे, two into two into five into seven, और इसको ऐसे भी लिखा जाता है two raise to power two into five into seven, that is the answer. दूसरा करते हैं, देखो पार्ट, हाँ सेकंड पार्ट ले लेता हूँ मैं। तो वन फिफ्टी सिक्स लिखा हुआ है, सॉरी वन फिफ्टी सिक्स लिखा हुआ है। आप इसके इसको टू से करो पहले, क्योंकि हमको प्राइम नंबर से करना है, और लीस्ट जो छोटे नंबर होते हैं सबसे उन्हीं से करते हैं। टू से करो, टू सेवन जा, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सेवेंटी एट। फिर टू से करो, टू थ्री जा, और ये टू नाइन जा।
थ्री से करो, थ्री वन जा और थ्री थ्री जा, फिर थर्टीन की टेबल से जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पर प्राइम फैक्टर आप ऐसे लिखने हैं, मैं सीधा शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूँ, prime factors of one fifty six equal to two into two into three into thirteen. तो आप लिखोगे two raise to power two into three into thirteen. This is the answer. Next one, next की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास, मैं इसको हाँ ये ले लेता हूँ, यहीं पर सॉल्व कर देता हूँ। पार्ट थर्ड है हमारे पास three eight two five. I think ये वाला क्वेश्चन शायद ये, हाँ यही वाला क्वेश्चन नहीं, शायद यही था क्या, एक बोर्ड के अंदर पूछा गया आपको, मतलब यही डिजिट थी उसके अंदर। ये तो सीधा सीधा प्राइम फैक्टर नहीं करवा था, लेकिन कुछ पूछ रहा था। चलो तो थ्री एट टू फाइव। तो अब देख लो कि यहाँ पर ये नंबर किससे डिवाइड होगा। आप देखो, एक तो आपको डिविजिबिलिटी भी आनी चाहिए कि सम ऑफ तीन की डिविजिबिलिटी क्या होती है कि सारी डिजिट को आप सम कर दो, इसको इसको इसको, अगर उनका सम ऐसा कोई नंबर आ गया जो थ्री से डिवाइड हो रहा है तो ये नंबर हमारे पास थ्री से डिवाइड हो जाएगा। ये नंबर आप देख लेना थ्री से डिवाइड हो रहा है, तो थ्री से डिविजिबिलिटी काफ़ी काम की चीज़ है। थ्री से कर लो आप, तो आप थ्री से करोगे तो कितना जाएगा, थ्री वन जा थ्री टू जा, तो कितना हो गया यहाँ पर ट्वेंटी टू, थ्री सेवन जा चला जाएगा और थ्री फिफ्टीन हो जाएगा इधर। अब फिर से देख लो ये थ्री से फिर से चला जाएगा तो थ्री फोर जा चला गया और थ्री टू जा सिक्स हो गया और ये इधर अब देख लो थ्री से जा रहा है क्या, अब नहीं जाएगा क्योंकि डिजिट ऑफ सम आप देख लो कैसा देखते हैं कि फोर प्लस टू सिक्स हो गया, सिक्स में आप जैसे डिजिट ऑफ सम देख लो इसका four plus two plus five तो कितना आ जाएगा टू, ये नाइन हो गया, नाइन एक दो और डाल दो इलेवन हो गया। मतलब हमारे पास यहाँ जो भी नंबर आए सम ऑफ डिजिट्स वो ऐसा आना चाहिए मल्टीपल ऑफ थ्री, या तो थ्री हो या थ्री का कोई multiple, that is three six nine ऐसा कुछ हो, तो मतलब वो नंबर थ्री से डिवाइड हो जाता है। तो मतलब नहीं आ रहा है तो मतलब फाइव से कर सो आप इस नंबर को फाइव से भी कर सकते हो, जैसे यूनिट डिजिट इसकी फाइव है तो आप इसको फाइव से भी कर सकते हो। अब फाइव से कर लो तो फाइव से कितना चला जाएगा, एटी फाइव जा जाएगा, क्योंकि फाइव एट जा फोर्टी टू और फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। फिर से करो फाइव से, तो फाइव वन जा कितने, सेवन नहीं फाइव, फिर से सेवनटीन से करो तो ये आगे वन। तो यहाँ पर मैं आ, ये मैं थोड़ा सा लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, तो ये आ जाएगा हमारे पास। फैक्टर लिख देता हूँ मैं, सीधा सीधा फैक्टर लिख रहा हूँ मैं, आप लिख लेना इसको जैसे मैंने यहाँ पर इसको लिखा है। तो ये आ जाएगा three into three into five into five into seventeen, और इसको ऐसे लिखा जाता है three raise to power two और five raise to power two and seven raise to power oh sorry seven into seventeen. चलो तो कितने पार्ट हो गए हमारे, पार्ट तीन पार्ट हो गए। चलो मैं एक स्लाइड ऐड कर लेता हूँ, वेट। हम्म तो हमने तीन पार्ट कर लिए। अब हम नेक्स्ट पार्ट की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास, फोर्थ पार्ट है ये, तो फाइव जीरो फाइव। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि भाई <laughs> दो सौ तो जाएगा नहीं, अगर टू से जाता है ये तो इसकी जो ये यूनिट डिजिट हो वो आपके पास कोई इवन नंबर होना चाहिए, जीरो इवन नंबर, ठीक है। और थ्री से थ्री से पता करने का तरीका ये होता है कि इन सबको प्लस कर लो, five zero plus zero plus five, मतलब इन सबको प्लस कर दो, सारी डिजिट को आप प्लस कर लो, देखो टेन आ जाएगा। मतलब ये जो टेन नंबर अगर मान लो थ्री से डिवाइड हो जाता तो ये नंबर हो जाता थ्री से डिवाइड, अगर नहीं हो रहा है तो ये नंबर थ्री से डिवाइड नहीं होगा। तो फिर क्या करें, आप डिविजिबिलिटी चेक कर लो, फाइव की चेक करो, तो फाइव कब नंबर डिवाइड होता है, या तो यूनिट डिजिट आपकी जीरो हो और या फिर फाइव हो, तो वो नंबर हमेशा फाइव से डिवाइड हो जाता है। जैसे ये नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा तो हम फाइव से कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा ये, ठीक है। अब देखते हैं थ्री से तो अगर ये नहीं गया तो ये भी थ्री से नहीं जाएगा, तो किससे जाएगा ये, मतलब अगर ये फाइव से गया तो ऊपर वाले नंबर से ही जाएगा। सेवन से चेक कर लो तो ये सेवन से चला जाएगा, सेवन वन जा कितने जाएगा, सेवन वन जा और कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, वन फोर्टी थ्री आ जाएगा। उसके बाद में आप देखो इलेवन की टेबल में जा रहा है, इलेवन इलेवन की टेबल में वन जा जाएगा और ये कितने जाएगा, ये थर्टीन जा जाएगा। फिर इसको थर्टीन से कर लो तो ये आ गया। तो यहाँ पर आप लिखोगे प्राइम Factors of five zero five equal to five into seven into one, वो सॉरी इलेवन इंटू थर्टी। अच्छा एक और बात, कुछ लोग इंटू वन भी करना चाह रहे होंगे, देखो वो नहीं करना है, वन एक प्राइम नंबर नहीं है, तो इसलिए उसको यहाँ नहीं लिखते। कभी आप सोचने लगो कि लिखने से क्या हो रहा है, गलत हो जाएगा वो, क्योंकि हमको उसमें साफ साफ लिखा है कि प्राइम फैक्टर ही दिखाने हैं आपको, तो वन तो प्राइम है ही नहीं ना, वन कंपोजिट है, तो इस बात का ध्यान देना है। चलो अब <clears throat> ये क्वेश्चन है हमारे पास, इसका फिफ्थ पार्ट है, जैसे ये वाला है सेवेंटी, ये सेवन फोर ट्वेंटी नाइन, हाँ इसको नेक्स्ट क्वेश्चन पेज उस पर करता हूँ, पेज पे मैं इस पर है नहीं है, तो सेवेंटी फोर और ट्वेंटी नाइन। देखो ये क्वेश्चन क्या है, ये बड़े बड़े नंबरों से डिवाइड होगा, ठीक है। तो इसके अंदर मतलब ये ऐसा नहीं कि आपको जैसा आपने टू से कर लिया, थ्री से कर लिया, फाइव से कर लिया, सेवन से कर लिया, इलेवन से, ये थोड़ा सा आगे बढ़ाएगा आपको, मतलब ये चाहता है कि आपको टेबल थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी वाली याद हो, जैसा आपको सेवनटीन की, नाइनटीन की, और ये नंबर आपको बताऊँ, ये देख रहा हूँ आप, ये इसके जो फैक्टर होंगे मैं बता देता हूँ, इसके इसके फैक्टर सेवनटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री है। आप देख रहे हो सेवनटीन, नाइनटीन और ये जो ट्वेंटी थ्री है, इनकी मल्टीप्लाई कर हिसाब से आप सब मल्टीप्लाई कर कर मतलब ये पूछ रहा है। अब ये जो क्वेश्चन हो, मतलब इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं तो वो अपने आप में एक्चुअली कैलकुलेशन होती है। फैक्टर वैक्टर फैक्टर करने के लिए अगर कोई आपको नंबर दे रहा है तो मतलब बड़े भी दे सकता है, ऐसा नहीं कि ट्वेंटी थ्री सभी ऊपर वाले नंबर जा सकते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन मेरे हिसाब से एग्जाम में नहीं आने चाहिए, क्योंकि आप कहाँ तक टेबल ले जाओगे। सपोज करो आप पहले टू, एक नंबर का क्वेश्चन आएगा, ये एक नंबर का क्वेश्चन फैक्टर करने के लिए आया तो एक नंबर का क्वेश्चन आप पहले टू सौ थ्री से करोगे, पाँच सौ सात सौ, फिर आप किस पर ले जाओगे, आप इलेवन पर ले जाओगे, फिर आप किस पर ले जाओगे, थर्टीन पर ले जाओगे, मतलब इसी में इतना टाइम निकल जाएगा बहुत ज़्यादा। तो ऐसे क्वेश्चन को बोर्ड के अंदर मतलब ऐसा नहीं कि मतलब कोई जो बोर्ड वाला होता है वो कुछ भी रख देता है, बहुत ही रीजनेबल वे में क्वेश्चन पेपर को सेट किया जाता है। ऑफकोर्स चीज़ें ऐसी रखी जाती हैं जिनको सॉल्व जल्दी किया जाए, लेकिन थोड़ा दिमाग लगा कर। अब इसके अंदर आपको, अब मैं चलो ये नंबर ही बदल दूं, कोई ऐसा नंबर दे दूं आपको कि जो ट्वेंटी थ्री से उसके फैक्टर शुरू होते हो, तो this is the very difficult task, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को एक बार देखना, ट्राई करना कि मतलब होता है क्या टू से, थ्री से, फाइव से, फिर उसके बाद में नहीं होता है तो डिस्कस करते हैं, मैंने आपको बता दिया है।
मतलब क्वेश्चन है कुछ नहीं है, बस वो आपको टेबल चेक करा रहा और कुछ नहीं है ये। कभी आप सोच रहे हो कि आपसे यहाँ पर ये फैक्टर वैक्टर कुछ नहीं है ये। अब चलो ठीक है, हम्म ये फैक्टर वाली बात आ गई। और क्या है इसके अंदर, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर अब मैं आपको क्वेश्चन नंबर टू कराने से पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट करा देता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन नंबर टू के अंदर कॉन्सेप्ट, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर क्या बोला, find the L C M and H C F of the following pairs of integers and verify that कि L C M and H C F equal to the product of two numbers. देखो मैं थोड़ी सी जरा स्लाइड्स ऐड कर लेता हूँ। हम्म देखो एक आपके पास अगर कॉन्सेप्ट देखते हैं कि कॉन्सेप्ट क्या है। आपने दो नंबर ले लिए, एक लिया फिफ्टीन और एक लिया ट्वेंटी, ठीक है। जरा देखते हैं कि इसका अगर आप फिफ्टीन के फैक्टर करते हो तो थ्री इंटू फाइव और ट्वेंटी के फैक्टर करते हो आप तो आपके पास आएगा टू इंटू टू और into five, that is two raise to power two into five. अब जरा इसका एल सी एम निकाल एच सी एफ निकालते हैं सबसे पहले। तो एच सी एफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो दोनों के अंदर कॉमन आ रहा है। जैसे यहाँ पर फिफ्टीन के मल्टी जो फैक्टर्स लिखे हुए हैं इसमें फाइव है कॉमन और ट्वेंटी के जो है ये फाइव, तो मतलब ये आया। और एल सी एम कितना है यहाँ पर आप देख लो, जो कॉमन होता है उसको तो ऐसे लिख दो, कॉमन तो आता ही आता है, जो कॉमन नहीं है उसको भी ऐसे लिखो। जैसे थ्री फिफ्टीन के उसमें फाइव तो कॉमन आ गया था तो उसको भी लिखेंगे, और ये जो थ्री है इसको भी लिखो, और ये जो ट्वेंटी के फैक्टर जो है उसमें टू रेज टू पावर जो लिखा हुआ है इसको भी लिखो। अब देखो कितना आ जाएगा यहाँ, सिक्सटी आ गया ये मेरे पास। अब जरा एक और बात, मतलब फॉर्मूला तो निकल जाएगा उसमें कोई दिक्कत नहीं, मैं कुछ बताना चाह रहा हूँ। आप जरा इन जो एच सी एफ है और जो एल सी एम है इनकी जरा मल्टीप्लाई करो। मतलब एच सी एफ यहाँ पर फाइव है और एल सी एम कितना है यहाँ पर सिक्सटी है, जरा मल्टीप्लाई करो थ्री हंड्रेड आ गया। उसके बाद ये जो दो नंबर थे इन दो नंबर की मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा, three hundred. इसका मतलब ये हुआ कि H C F of two number into L C M of that number of that two numbers equal to the product of that two numbers. मतलब अगर आपके पास दो नंबर हैं, सपोज करो ए और बी आपके पास दो नंबर है, तो एच सी एफ ए और बी का आप एच सी एफ निकालो, उस एच सी एफ की मल्टीप्लाई करो किससे, एल सी एम से। किसके एल सी एम से, इन्हीं दो नंबरों का एल सी एम जो निकालोगे, ठीक है। तो आपने एच सी एफ और एल सी एम से मल्टीप्लाई किया दोनों का, और वो किसके इक्वल आएगा, ये जो दो नंबर थे ना ए बी, इनके इक्वल आ जाता है। This is the concept. आप फॉर्मूला है, क्वेश्चन आते हैं इस पर। इस पर दो हज़ार उन्नीस में शायद, हाँ उन्नीस में ही बोर्ड में सी बी एस ई ने क्वेश्चन पूछा है इस पर, इसी फॉर्मूले पर। आप पीछे भी पूछे गए हैं इसी फॉर्मूले पर। तो हम देखते हैं, करते हैं इन क्वेश्चनों को। वेरीफाई कैसे करेंगे, वेरीफाई ऐसे करेंगे कि आप एल सी एम निकालोगे, एच सी एफ निकालोगे, एल सी एम निकालोगे, उन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे और कुछ नंबर आएगा। फिर आप क्या काम करो, जो दो नंबर थे जिनका हमको एल सी एम और एच सी एफ निकाला उनकी मल्टीप्लाई करोगे। अगर दोनों इक्वल आ गए तो हेंस वेरीफाई, और हेंस मतलब वेरीफाई करवाने के लिए बोल रहा है तो मतलब दोनों इक्वल ही आएंगे, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है। Verify, show that, prove that, ऐसे वाले क्वेश्चनों में हमेशा आंसर आता ही आता है। आपको कुछ भी <laughs> मतलब ऐसा नहीं आप ये इधर उधर नहीं कर सकते हो कि नहीं आएगा या वो, आंसर वही प्रूव करना होता है। चलो तो ठीक है, अब क्वेश्चन करते हैं हम। हाँ, क्वेश्चन नंबर है टू है हमारे पास। क्या पूछ रहा है कि find the L C M and H C F of the following pairs of integers and verify that L C M and S C S L C M into H C F equal to the product of the two numbers। ये फॉर्मूला भी लिख दिया उसने। अब ये इस टाइप का क्वेश्चन बोर्ड के अंदर आया हुआ है, पीछे पूछा है, ये मुझको नहीं पता है कि कौन से साल में पूछा, मैं भूल गया हूँ, लेकिन आया हुआ है। मैं सन का नाम भूल गया, शायद अभी आया है रिसेंटली अट्ठारह या उन्नीस बीस में। हम्म तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, वही फैक्टर करते हैं हम। जैसे पार्ट वन है तो पार्ट वन जैसे यहाँ पर मैं ट्वेंटी सिक्स के यहाँ फैक्टर कर लो तो टू से करो पहले, थर्टीन जा जाएगा तो कितना आ जाएगा इसका टू, इसका ट्वेंटी सिक्स का टू मल्टीप्लाई, ठीक है, और नाइन्टी वन के कर लो तो इसको ये किससे जाएगा देख लो आप, सेवन से जाएगा एक तो ये, ठीक है, सेवन की लेवल में ही जाता है, और थर्टीन की टेबल से जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर ninety one is equal to seven into thirteen. ठीक है, अब देखो पहले हम एच सी एफ निकालते हैं। एच सी एफ ऐसे ट्वेंटी सिक्स ऐसे कॉमा नाइन्टी वन भी लिख सकते हो आप ऐसा, उसका मतलब होता है कि ये जो एच सी एफ निकाला आपने ट्वेंटी सिक्स और नाइन्टी वन का निकाला है, तो कितना आ जाएगा, जो कॉमन है ट्वेंटी सिक्स के फैक्टर करें तो थर्टीन था, नाइन्टी वन के फैक्टर करें तो थर्टीन, तो दोनों थर्टीन ऊपर वाले दोनों कॉमन है तो मतलब एक लिख देंगे। एल सी एम निकालते हैं, तो एल सी एम क्या होता है, जो कॉमन पार्ट हो उसको लिखो। चलो ठीक है, लिखा। और क्या लिखना है, जैसे ऊपर वाले थर्टीन के साथ ये जो टू बचा इसको लिखो, और ये जो थर्टीन था इसके साथ ये जो लिखा हुआ सेवन इसको लिखो। ठीक है, तो आप इसको मतलब इनकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं कि कितना आ जाएगा। चलो, और हम इस फॉर्मूले में लिख देते हैं, पहले मैं ये बता देता हूँ एल सी एम और एल सी एम की मल्टी मल्टी वो कर लेते हैं मल्टीप्लाई। तो पहले हम लिखते हैं एल सी एम मल्टीप्लाई एच सी एफ, क्या हो गया, ठीक है, तो <clears throat> हम मल्टी हम मल्टीप्लाई करेंगे इसकी कि ये आ जाएगा हमारे पास H C F equal to thirteen multiply thirteen multiply two into seven. तो आप जब इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास टू थ्री सिक्स सिक्स। और जो दो नंबर थे, दो नंबर कौन से दो नंबर हमारे पास, product of the two numbers twenty six multiply ninety one. तो आप जब इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी हमारे पास कितना आ जाएगा, ये भी हमारे पास आ जाएगा टू थ्री सिक्स सिक्स। तो आप क्या लिखोगे, आप बोलोगे हेंस, ठीक है, एल सी एम थ्री मार्क्स का क्वेश्चन था ये, और H C F equal to the product of the two number. ठीक है, तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। मैंने ये पार्ट वन करा दिया। अब मैं ये जो पार्ट सेकंड है और पार्ट थर्ड है इसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करता हूँ। ठीक है, thank you.